हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक बार पुनः आ गया हूं आप लोगों के बीच, आप लोगों के साथ आपका भाई चंदन। और आप लोग इस वीडियो को देख पा रहे होंगे और जितने भी लोग देख पा रहे होंगे सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। इसलिए मैं आपको पहले धन्यवाद दे दिया हूं क्योंकि ये वीडियो आप लोग देखेंगे तो कुछ चीज़ आप लोग समझेंगे, ठीक है। और मैं हर दिन की तरह आज भी कहूँगा कि वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखना। हर एक बात में कुछ ना कुछ पॉइंट होते हैं और जो पॉइंट आपको समझने हैं, अगर आप समझ जाते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं समझते हैं तो और समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं BTSc ANM के बारे में क्या चल रही है, आगे क्या होगा, इन सब चीज़ों पर हम लोग थोड़ा सा बातचीत करते हैं, ठीक है। दोस्तों अभी क्या चल रहा है माहौल, उस पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। सब लोग तो अभी सुप्रीम कोर्ट में जुट गए हैं, सुप्रीम कोर्ट चलो, सुप्रीम कोर्ट चलो, सुप्रीम कोर्ट सब लोग जा रहे हैं, अपना सरकार भी तैयारी कर रहे हैं जाने के लिए। अब देखिए अभी तक तो सरकार गए नहीं है, अब कब तक जाती है, क्या डिसीजन लेती है, हम लोग यहाँ पर ये चीज़ को देखेंगे, ठीक है। लेकिन मैं आप लोग को एक बात और विचारने के लिए बोल रहा हूँ, सोचने के लिए बोल रहा हूँ, जो चीज़ें आप लोग के साथ कोई नहीं कर रहा है, बस मैं आपको बता दे रहा हूँ, उन सब चीज़ों को भी सोचिए तभी ना आगे बढ़िएगा। क्या आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट जाने से 2023 नियमावली को जीत हो जाएगी या फिर 2018 नियमावली को जीत हो जाएगी? ये बात कोई अभी नहीं जान रहा है। बस सिंगल बेंच डबल बेंच के आधार पर अनुमान लगा लेना, या फिर 2023 नियमावली अपने एक बार फिर से न्यायालय न्याय के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाना, बस इतना ही। और ये सब चल रहा है, लेकिन इसका फाइनल डिसीजन किसके पास है? किसी के पास नहीं। क्या सरकार से भी मैं ये प्रश्न पूछूंगा, क्या वो ये कन्फर्म है कि वो 2000 मतलब कोर्ट जाने पर उसको सही न्याय मिल पाएंगे? ठीक है, ये भी बात है। लेकिन इन सब चीज़ों में जो परिणाम निकल करके आएंगे उस पर क्या होगा, उस परिणाम के बारे में थोड़ा सा सोचिए, ठीक है। देखिए मैं आपको बोलता हूँ कि सोचने के लिए हड़बड़ाइए मत कि क्या बोल दिए चले गए, सोचिए, इसका इस्तेमाल करिए। अगर आप लोग सोचने वाले हैं तो इसका इस्तेमाल करिए। नौकरी लेंगे ना तो इसका इस्तेमाल तो अब करना ही पड़ेगा, नहीं करेगा तो फिर नौकरी में क्या करिएगा जा करके, ठीक है। इसका इस्तेमाल करना पड़ता है। इसका क्या परिणाम निकलेगा, ये परिणाम आपको मैं जो बता रहा हूँ वो एक्सपीरियंस के आधार पे बता रहा हूँ, और हर चीज़ एक्सपीरियंस के आधार पे ही चलता है। पिछले कई वैकेंसी में क्या किया बीटीएससी ने, उस हिस्ट्री को भी ज़रा सा उल्टा के देखिएगा ना, कि ऐसे ही आप लोग करते रहिएगा। आपको मैं एग्जाम्पल दे देता हूँ, आप लोग देख लेना, और इस चीज़ को सोच के चलना होता है हम लोग को, ठीक है। और फिर आप लोग यही बोलोगे कि सर आपने पूरे वीडियो में कहा क्या है, मैंने कहा क्या है, ये आप लोग थोड़ा थोड़ा सा सोच के बताइएगा। मैं आज आप लोग पे छोड़ देता हूँ हमने क्या कहा।
आपको मैं दो तीन एग्जाम्पल दे देता हूँ, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। एक फार्मासिस्ट का एग्जाम्पल दे देता हूँ जिसकी वैकेंसी आप लोग के साथ ही निकला था। फार्मासिस्ट, एक्सरा, ईसीजी, ओटी, ये सारे जो वैकेंसी था ये आप लोग के साथ ही निकला था ना, BTSc ANM के साथ ही निकला था, साथ ही ऑनलाइन फॉर्म हुआ था अप्लाई, सब कुछ प्रोसेस भी सिलेक्शन साथ ही था, और एक आप लोग की वैकेंसी थी। क्या हुआ मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, अगर आप लोग को जानकारी में ना हो तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा। शॉर्टकट में बता देता हूँ। फॉर्म अप्लाई हुआ, अब आप लोग एएनएम की प्रक्रिया शुरू हुआ, उसके बाद एक्सरा, ईसीजी, ओटी, इन सब चीज़ों को होना था। लेकिन क्या हुआ, मामला कोर्ट में गया, पटना हाई कोर्ट में। मैं पहले फार्मासिस्ट का बता देता हूँ, ठीक है। पटना हाई कोर्ट में गया, किस चीज़ को लेकर के गया था, किस चीज़ों को लेकर गया था कि डिग्री, मतलब जो डिप्लोमा लेवल पर हो और जो फार्मासिस्ट का जो यहाँ पर बी फार्मा होता है, बैचलर डिग्री और डिप्लोमा डिग्री, इन सब चीज़ों को लेकर के कोर्ट तो जजमेंट दे दिए, फाइनल जजमेंट दे दिए। उसके बाद उसके बाद विभाग उस पर कार्रवाई करना शुरू किया, यानी कि जजमेंट को अपना फॉलो करना शुरू किया। और करते करते बीच में क्या निकला नोटिस, तकनीकी कारणों से इस वैकेंसी को रद्द किया जाता है। क्या मिला देखिए, हम ये मैं मैं आपको अपने मन से नहीं बता रहा हूँ, सब लोग अपने मन से कर रहे हैं, मीटिंग हुआ, मीटिंग में क्या हुआ, ये हुआ, वो हुआ, ठीक है वो करने दीजिए, मैं उस पर जाना नहीं चाहता हूँ। लेकिन उसका परिणाम क्या निकला, किनको नौकरी मिला। हम तो नौकरी के लिए मरते हैं, नौकरी दीजिए ना, किसी को नौकरी दीजिए, किसी एक को भलाई होगा ना भाई। क्या निकला, कुछ निकला, कुछ परिणाम नहीं निकला। चलिए एगो बात हो गया। ईसीजी, ओटी, एक्सरे वाले को क्या हुआ, वैकेंसी को रद्द हुआ, ठीक है। किस कारण से वो नहीं दिखाया जाता है, तकनीकी कारणों से वैकेंसी को रद्द हो गया, अपरिहार्य कारणों से वैकेंसी को रद्द करना पड़ रहा है। कोई मतलब अपरिहार्य तकनीकी कुछ भी लिख दिए चलेगा, उसमें डिटेल्स तो नहीं लिखा हुआ है। सबसे बड़ी बात मैं आपको जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी की दिखा देता हूँ, जो कि अपरंपरा लीला है और same to same BTSc ANM की तरह चल रही है। BTSc ANM में तो एक तरफ से काउंसलिंग ले लिया गया दो हज़ार तेईस नियमावली के अकॉर्डिंग, दो हज़ार अठारह नियमावली के अकॉर्डिंग स्क्रूटनी लिए स्क्रूटनी कर लिया गया था ऑनलाइन, उसके बाद नियम चेंज हो गया, ये सब चीज़ हुआ। इसमें भी अब फाइनल रिजल्ट देना था, लेकिन बीटीएससी जूनियर इंजीनियर में क्या हुआ, फाइनल रिजल्ट दे दिया, फाइनल रिजल्ट को दे दिया गया कि जाइए रिजल्ट दे दिए, कुछ दिनों के बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि कुछ कारणों से रिजल्ट को वापस लेना पड़ा, पटना हाईकोर्ट में गया और हाईकोर्ट में जाने के बाद डिपार्टमेंट क्या बोले कि हमसे गलती हुआ है, इस वैकेंसी को मैं नए सिरे से बढ़िया तरीका से बहाली करना चाहता हूं, इसके लिए मुझे समय दे दीजिए और इस वैकेंसी को हम पूरा करके देंगे। क्या परिणाम निकला, वैकेंसी सब कुछ गड़बड़ हुआ, सब कुछ रद्द हुआ, नया एडवर्टाइजमेंट निकलने वाला था, बच्चे सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, वैकेंसी पर स्टे लग गया। क्या मिला, हम कह रहे हैं कि मिला क्या, क्या परिणाम मिला, थोड़ा इस बात को ना समझिएगा कि चलो खाली सुप्रीम कोर्ट चलो, दिल्ली चलो, हाई कोर्ट चलो, क्या मिला, जरा सा ये भी तो बताइएगा। हम ये नहीं कह रहे हैं कि, कि किस नियमावली पे आपको लेना होगा, ये बात आप लोग जरा सा सोच के बत-, समझिए। चंदा दे रहे हैं सर, आपको क्या तकलीफ हो रहा है कि हम चंदा दे रहे हैं, इन सब चीज़ों को लेकर के आप लोग पूरा यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। हमें कोई तकलीफ नहीं, मुझे क्या तकलीफ होगा, आप चंदा दीजिए, आप नहीं दीजिए, हमको क्यों तकलीफ होगा, सो बताओ तो। मेरे पॉकेट से जा रहा है नहीं ना, नहीं जा रहा है मेरे पॉकेट से, तो ये सब चीज़ आप लोग अपना, हमको ये सब चीज़, लेकिन जो बात है रियलिटी, मैं वो चीज़ आपको बताया हूँ। थोड़ा सा इन सब चीज़ों पे सोचिए, आगे बढ़ने के लिए कुछ पॉइंट को सोचना होगा। बस ये नहीं यूट्यूब पर वीडियो बोल दे वो क्या क्या उसमें कमेंट कर दे, चंदन सर क्या क्या उसमें बीस को कमेंट कर दे, उससे कुछ नहीं होता है। रियलिटी आपको बता रहा है। और मैं हर एक वीडियो में हिंट क्यों देता हूँ कि पढ़ाई करिए, हर एक वीडियो में हिंट क्यों देता हूँ पढ़ाई करिए। कल क्या होगा किसी ने नहीं देखा है, लेकिन जिसके पास नॉलेज रहेगा वो आगे बढ़ेगा। अब हर लोग यही बोलेंगे कि सर पढ़ के क्या मिला, पढ़ के ही सब कुछ मिला है, ठीक है, पढ़ के ही सब कुछ मिला। आज सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट इधर उधर करो, वो भी नॉलेज है तबे जा रहे हो ना, <laughs> नहीं रहता तो कहाँ से जाते, ठीक है। इन बातों को समझने की जरूरत है। अब सरकार क्या कर रही है, सब लोग कह रहे कि मीटिंग कर रहे हैं, कोई मीटिंग नहीं किया है, झूठा बात है ये, कोई मीटिंग नहीं हुआ है, ये झूठा बात है। हमने ऑफिशियली जानकारी अपडेट लेता हूँ, झूठ बोला है सब लोग आपको। ये वीडियो तो पहले बन चुका है ना, लेकिन मैं आज ये चीज़ बता रहा हूँ, ये झूठ बोला गया है। क्या मीटिंग हुआ, कुछ मीटिंग नहीं हुआ इसके रिगार्डिंग। अभी मंत्री जी के साथ मैं बता रहा हूँ, ऑफिस है तो सब दिन मीटिंग ही होता है, और मेन ऑफिस है तो मीटिंग ही होता है सब दिन, लेकिन इसके रिगार्डिंग मंत्री जी से अभी तक कोई मीटिंग नहीं हुआ है। झूठा बात है ये आप लोग के बीच। मंत्री जी को अभी छुट्टी नहीं आया इलेक्शन के काम करने से। विभाग अपना काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो सोए हुए हैं, विभाग अपना काम कर रहे हैं, ये बात सच्चाई है। सब लोग ये करते हैं। चलिए ठीक है, तो इस बात को आप लोग समझना, ज़रा सा कमेंट बॉक्स में बताना आप लोग इसके बारे में क्या सोचे हैं, फिर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आऊँगा तो एक अच्छे की पॉइंट दूंगा, ठीक है। चलिए सभी को thank you.